Welcome back guys and this is fifth part of this amino acid and protein वाली सीरीज का। लास्ट वीडियो में मैंने पढ़ाया टाइट्रेशन, उस जहां पर दो आयनाइजेबल ग्रुप हैं, जैसे कि हमने पीछे पढ़ा है ग्लाइसिन का, राइट। अब हम बात करेंगे जहां पर दो से ज़्यादा आयनाइजेबल ग्रुप हैं, जैसे कि हमने देखा था फर्स्ट वीडियो में कि जो पॉजिटिवली चार्ज अमाइनो एसिड हैं या फिर जो नेगेटिवली चार्ज अमाइनो एसिड है, उनकी जो चेन है, आर जो ग्रुप है, उसमें भी आयनाइजेबल ग्रुप प्रेजेंट है, या तो सी ओ एच प्रेजेंट है या एन एच टू प्रेजेंट है, तो ये भी तो आयनाइजेबल ग्रुप है, समझ रहे हैं। तो अब हम कैसे टाइट्रेशन करेंगे, यहाँ पर शेप कैसे चेंज हो जाएगी। शेप पीछे हमने ग्लाइसिन में ये शेप बनी थी, एसिटिक एसिड में ये बनी थी। अब जो टाइट्रेशन करेंगे वो कैसे होगा, और यहाँ पर इस तरह की शेप बनेगी, ये तीन बन जाएंगे, ठीक है। होगा क्या, सेम फंडा वही है कि ये हिस्टाडीन है, हिस्टिडीन है जो कि एक बेसिक अमाइनो एसिड है। बेसिक क्यों? क्योंकि इसकी जो ब्रांच है, सॉरी आर ग्रुप है, इसमें एन एच प्रेजेंट है जो कि एक्सेप्ट करता है हाइड्रोजन को, तो इसीलिए बेसिक है, बेसिक अमाइनो एसिड हम इसे बोलते हैं हिस्टिडीन को। तो होएगा क्या कि जब हमने यहाँ से नीचे से स्टार्ट किया, यहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पर अच्छा एसिडिक है, एसिडिक एनवायरनमेंट है, मतलब पीएच कम है, तो हाइड्रोजन है, तो इन दोनों ने, एक तो ये थे ही पहले से, एक और आ गए अब एनएच, इन दोनों के ऊपर प्लस साइन आ गया, मतलब इन्होंने हाइड्रोजन ले लिया बाहर से, हाइड्रोजन लेके बैठे हैं दोनों, ठीक है। तो ओवरऑल चार्ज क्या हो गया, प्लस टू हो गया। देन हमने NaOH डालना स्टार्ट किया, NaOH डाल रहे हैं, उसमें न्यूट्रलाइजेशन हो रहा है, जो हाइड्रोजन है उनमें कमी आना स्टार्ट हो जाएगी क्योंकि NaOH का OH पकड़ के पानी बना रहा है। तो यहाँ पे 0.5, 0.5 पे क्या होएगा कि दो तरह के स्पीशीज प्रेजेंट होंगे, एक ऐसा प्रेजेंट होएगा इस तरह का प्लस टू वाला और एक प्लस वन वाला, क्योंकि जो हाइड्रोजन की कमी है उसको पूरा करने के लिए ये सी ओ एच जो है, इसकी टेंडेंसी क्या है, हाइड्रोजन देना है क्योंकि एसिड है, ये अपना हाइड्रोजन दे देगा। तो जो ओवरऑल चार्ज हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, प्लस और माइनस, ये वाला तो कैंसिल हो गया, कौन सा बचेगा, सिर्फ ये प्लस वन बचेगा, तो प्लस टू से प्लस वन। और ये पी के वन क्या होगा, ये वो होगा, ये वो पीएच होगा 1.82, ये वो पीएच है जहां पर ये दोनों स्पीशीज प्लस टू वाली और प्लस वन वाली आधी आधी प्रेजेंट है, आधी ये और आधी ये, आधा हिस्टिडीन प्लस टू में प्रेजेंट है और आधा हिस्टिडीन प्लस वन में प्रेजेंट है, ठीक है। फिर हमने कंटिन्यू रखा NaOH डालना, क्योंकि अभी बहुत हाइड्रोजन है हमारे पास इसमें, ठीक है, दो दो लेके बैठे हैं ये दोनों। हमने NaOH डाला, फिर उसके बाद क्या हुआ कि ये वाला जो था, ये आर ग्रुप वाला जो हाइड्रो एन एच था, एन एच था, इसने अपना हाइड्रोजन देना पड़ेगा, अपना मतलब जो इसने लिया हुआ था, इसके ऊपर प्लस साइन था ना, उसने वो हाइड्रोजन देना पड़ेगा, क्योंकि अब जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं बेसिसिटी बढ़ रही है, एन ए एच ऐड कर रहे हैं तो हाइड्रोजन की कमी हो रही है, उसको फुलफिल करना है, तो इसीलिए ये अपना हाइड्रोजन देगा, इसने अपना हाइड्रोजन दे दिया। तो अब ये प्लस और माइनस, टोटल चार्ज क्या हो गया, जीरो हो गया। ये क्या बन गया हमारे पास, ज्विटर आयन बन गया। तो पी के ए, पी के आर, इसको हम पी के आर बोलते हैं, जहां पर ये ज्विटर आयन से पहले वाला। तो ये, ये कौन सा पी एच होएगा, 6.0। ये कौन सा पी एच होएगा, जहां पर प्लस वन वाली स्पीशीज और जीरो वाली स्पीशीज आधी आधी प्रेजेंट होएगी। हिस्टिडीन आधा इसमें प्लस वन में और आधा ज्विटर आयन की तरह प्रेजेंट होएगा, समझ रहे हैं। यहाँ पे पी आई नहीं लिखा है, पी आई कैलकुलेट करना मैं आपको बताऊंगी कैसे इसका पी आई कैलकुलेट करेंगे। पी आई कौन सी कंडीशन है, जहां पर सिर्फ सोल्यूशन में क्या प्रेजेंट होएगा, ज्विटर आयन प्रेजेंट होएगा, मतलब मेजोरिटी ज्विटर आयन की होएगी, राइट। देन अभी हमने और एन यू एच डाला, क्योंकि अभी हाइड्रोजन है हमारे पास और, तो इसमें हमने और एन यू एच डालना स्टार्ट किया। अब हाइड्रोजन की कमी कौन पूरी करेगा, ये भाई साहब पूरे करेंगे, ये भी तो एक हाइड्रोजन लेके बैठे हैं एक्स्ट्रा प्लस एन के ऊपर, ये अपना हाइड्रोजन दे देंगे। तो फाइनली टोटल चार्ज क्या आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा। और ये P K two nine point one seven, ये कौन सा पी एच है, जहां पर सॉल्यूशन के अंदर हिस्टिडीन प्रेजेंट है, एक तो ज्विटर आयन में और एक माइनस वन में, आधा ऐसे और आधा माइनस वन में प्रेजेंट है, ये वो, वो वाला पी के है 9.17। इस तरीके से हमारे पास तीन आ गए हैं, पी के वन, पी के आर और पी के टू, ये तीन आ गए हैं हमारे पास। इसी तरीके से जैसे हमने हिस्टिडीन का किया है, इसी तरह से हम जो एसिडिक हैं, जैसे आगे हम देखेंगे ग्लूटामेट का, इसका भी करेंगे। इसमें पी आई की अगर हम बात करें तो ओके, मैं पी आई के ऊपर अलग से वीडियो बनाऊंगी, आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, दो आयनाइजेबल ग्रुप वालों का भी और तीन आयनाइजेबल ग्रुप वालों का भी, इसका कुछ अलग होता है, वो मैं लास्ट नेक्स्ट वीडियो में होपफुली बताऊंगी। ओके, तो अब हम ग्लूटामेट का देख लेते हैं कि ग्लूटामेट में क्या हो रहा है। ग्लूटामेट में क्या है, ये एसिडिक है, क्योंकि इसकी जो आर ग्रुप है उसमें क्या प्रेजेंट है, सी ओ एच, जिसकी टेंडेंसी क्या है, एसिड हाइड्रोजन देना, मतलब एसिड की तरह एक्ट करना, तो ये एसिडिक है। तो हम ग्लूटामेट की देखते हैं तो होगा क्या आ, कि वही एसिडिक एनवायरनमेंट है, ये जो एन एच थ्री भाई साहब है ये हाइड्रोजन लेके बैठ जाएंगे, उसके बाद एन ए ओ एच डालना स्टार्ट करेंगे, तो उससे क्या होएगा, हाइड्रोजन की कमी होएगी। इसको पूरी करने के लिए कमी को सबसे पहले जो ये अल्फा कार्बोक्सिल वाला होएगा, कार्बोक्सिल ग्रुप, ये अपना हाइड्रोजन दे देगा। तो यहाँ पर ओवरऑल चार्ज क्या है, प्लस वन है, और जो यहाँ पर ओवरऑल चार्ज क्या है, जीरो है, मतलब ज्विटर आयन बन गया है। पी के वन क्या है, P K one two point nine पे आ रहा है, ये वो पी एच है जहाँ पर जो ग्लूटामेट है वो आधा प्लस वन में प्रेजेंट है और आधा ज्विटर आयन की तरह प्रेजेंट है, right. Then we continue to add this O H, N A O H add कर रहे हैं, हाइड्रोजन की और कमी होएगी। अब इस हाइड्रोजन की कमी को कौन पूरा करेगा, ये पूरा करेगा, ये अपना हाइड्रोजन, सॉरी ये नहीं, अभी यही है, एक और हमारे पास एसिड प्रेजेंट है, जब तक एसिड है जब तक अमाइन नहीं देगा अपना हाइड्रोजन। ओके, अभी ये वाला जो भाई साहब बैठे हैं दूसरे वाले, ये अपना हाइड्रोजन दे देंगे कमी पूरी करने के लिए, तो अब पी के आर आ जाएगा। अब पी के आर हमारे पास कौन सा पी एच है, ये 4.25 वो पी एच है जहाँ पर ग्लूटामेट आधा ऐसे प्रेजेंट है जीरो की तरह और आधा कैसे प्रेजेंट है माइनस वन की तरह। इस पर नेट चार्ज जो है वो माइनस वन है, दोनों कैंसिल माइनस वन, तो आधा ऐसे प्रेजेंट है। देन अगेन हमने स्टार्ट कर दिया एन ओ एच डालना। अब जो है हाइड्रोजन की कमी कौन पूरी करेगा, सी ओ एच, तो दोनों नल्ले हो गए। अब कौन बचा है, एन एच थ्री बचा है, ये अपना हाइड्रोजन देगा और एन एच टू बन जाएगा। तो यहाँ पर ओवरऑल चार्ज क्या आ गया, माइनस टू आ गया। तो पी के टू क्या है, नाइन पॉइंट सिक्स सेवन वो पी एच है जहाँ पर आधा ऐसे प्रेजेंट होएगा माइनस वन की तरह और आधा माइनस टू की तरह, राइट। और पी आई कहीं यहाँ पे आएगा, वो कहाँ आएगा, क्या होएगा पी आई, जहाँ पर सॉल्यूशन के अंदर सिर्फ ज्यूटर आयन प्रेजेंट होएगा, ये सिर्फ ये वाला स्पीशीज प्रेजेंट होएगी, तो वो पी आई होगा। वो हम कैलकुलेट करना नेक्स्ट वीडियो में होपफुली सीखेंगे। Thank you so much.